करो कानून को अपनी जैम में लेके गूम रहे हैं तो अपना हम हक मांग रहे हैं तो क्या पुरा काम कर रहे हैं कंपनी बेस से अड़ा के ठेकेजारी में कर दिया जबकि हमाने कोई कानून नहीं है ऐसा प्रिसासने का अधिकारियों की क्या मजबूरिया हैं जो कमपनी प्रवंदकों के वो बंदक बन चुके हैं चार जनवरी से लगातार इन लोगों को जानकारी देते हुआ हैं कि डॉल्बिन कमपनी प्रवंदक मजदूरों को जवर जस्ती ठेके में ढगेल रहा है एडियम साब ने हमसे ये भी कह दिया हमारी लाश्ट बारता के दोरान की आप जो है कर्लेक्टेट परचर के अंदर दिखाई भी मत देना है इस बक्त मैं मौजूद हूँ उत्राखन रुद्रुप और उदम सिंग नगर जिले में पांत नगर सुटकुल में साथियों यहां एक बहुत बड़ा धर्ना प्रतरसन चल रहा है जो कि पिछले 35 दिनों से सिर्मकों का करमचारियों का मजदूरों का एक संक्थन इस धर्ने पर बैठा है किन मांगों को लेकर धर्ने प्रतरसन में बैठे हैं क्या नाम है अपका सबस्क्राइब तो नियूंतम सेल लिए वो न्यूंतम सेल ही तारह सरकार के दिन जितनी ही मिलनी है आप तक आपकी सुनवाई नहीं हो पा रहे हैं आप लगतार इस धन्य पृत्रसन को आगे बढाते चले जा रहे हैं अब तक आप लोग प्रसासन के पास भी साहथ गए हैं तो आपकी किस तरह से क्या तक सुनवाई हो पा रहे हैं या प्रसासन आपके इस मामले को संग्यान में ले रहा है कि नहीं ले रहा है प्रिशासने कदिकारियों की क्या मजबूरिया हैं जो कमपनी प्रिबंदकों के वो बंदक बन चुके हैं वो इस तरीके के लेजे में बात करते हैं हमसे हमने पूछा कि साहब ऐसा कोई कानून है जिससे की पर्मायंट लोगों को ठेके में डाला जा सकता है तब बोलते हैं ऐ लोग गुलाम बन चुके हैं पूरी तरीके से और अभी जो है एडियम साब ने हमसे ये भी कह दिया हमारी लाश्ट बारता के दौरान कि आप जो है कर्लेक्टेट परचर के अंदर दिखाई भी मत देना एडियम साब से आपकी बारता हुई है एडियम साब के समक्से कमेट के अध्यक्स एडियम साथ थे तो उन्होंने ये कह दिया लाश्ट बारता में कि अगर आप मेरे समझोतों को नहीं मानते हो एक हास इस पर समझोता था कि आप 50% सिर्मिकों को अंदर वेज़ दो और 50% सिर्मिक बाहर रह जाओ ऐसे में आपकी सेलरी भी नहीं बढ़ेगी आ और आप इस समझोतों को मान लो हमने उससे आसाहमती जदा दी तो बोले आप कलेक्टेट परसर के अंदर भी दिखाई मत देना ये बत्तिमी जी हमसे एडियम साप कर रहे थे अब बताओ ऐसे में हम मजदूर कहां जाए तो आप लोगों ने और भी बड़े जो उत्त्राख और एलसी मौदे को भी ज्यापन दिये लेकिन वो लोग अगर हमारी सुनते तो हमें आज धरने पे बैठने की इस्तिती पैदा नहीं होती हम चार जनवरी से लगातार इन लोगों को जानकारी देते हुआ हैं कि डॉल्पिन कंपनी प्रवंदग मजदूरों को जवर जस्ती कि यख़ CF यख़ लोगों कोई भी सुनिवाइए नहीं करी है और बार बार जब भी बारताइं होती हैं तो यह धंकी दे कि तुम्हारे मांगों को कोको ने अरा ब्लवार लगा थे कि हमने 35 दिनों एसी मांगों को लेकर सासन पर सासन ब्यक्तिव के पास गए हैं, अभी तक वो कोई मामने को संग्यान में नहीं ले रहा हैं उन्होंने, जो यहां के SSP मौद है, उनका एक बयान आया था, उस बयान में उन्होंने का था कि जो बहारी लोग है, वो इस सिदकुल का महल बिगालन कोसिस कर रहा है, आखे we mun Pokemon Company में, पाँस साल से कारियरक हूं, मैं हो जो मतलब बताया रहा है, सिद्गुल को को कब बहारी लोग आके यहां पर मोहल learnt, खराब कर रहा है तो बहार से यह अपनि को मांग रहे हैं तो एकाफे हां कानूंब मांग रहे हैं इसलिए विची कहुत है कि यहांग नहीं हैं मांगरी दनकिनिश better लिए विसियुग कटे हुद्व, कि जा ख़ंड को क्या पोकव काहीं दागर में दन हमारे लिए कुछ एक हैं कंदोने करने की हैं लोग बात करा हैं तो यह लोग हमें परेशान एंटरृ को अगे आप लोगोंने जो महिला हैं समयain में पिछली बार आया था इस मांगों को ले करके इस प्रदासल में बैठी हुई थी लेकिन आज मैं देख रहा हूं एक आज अकेले आप इस आंदुलन पर बैठी हुई हैं तो बाकी लगवग मुझे लग रहा है कि लोग अप धीरे-धीरे किनारे हो रहे हैं आप कब तक ऐसे इस धने में कब तक चल जब तक आप लोग को आपकी मांगे पूरी नहीं की जाएंगे आप लोग ऐसे धरने पर दटे रहेंगे हम लोग यहीं धरने पर बैठे रहेंगे और कल दो अक्टूबर है दो अक्टूबर को हम गांधी पार्क में भूंखरताल पर कल सारे लोग दॉल्पिन के जयो सिर्म झाल झाल